आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज के क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि डिस्पर्सल मैकेनिज्म जो होता है वो गवर्न होता है by the structure of plant, plant के स्ट्रक्चर से। इस चीज़ को हमें समझाना है विथ अ सूटेबल एग्जाम्पल। तो दोस्तों डिस्पर्सल मतलब क्या होता है? सीड का डिस्पर्स होना, सीड का फैलना। तो इसका क्या मतलब होता है? इसका हम कह सकते हैं कि ये एक तरह से मूवमेंट होता है या फिर हम कह सकते हैं ट्रांसपोर्ट होता है सीड्स का, जो बीज होते हैं उनका away from the main plant, जो मेन plant होते हैं उससे अवे या फिर उनसे दूर। अब जैसे कि हमें पता है कि प्लांट्स जो होते हैं वो मूव नहीं कर सकते हैं, प्लांट्स एक जगह से दूसरी जगह नहीं कर सक जा सकते हैं, इसलिए जो सीड होता है वो उसका क्या होता है, डिस्पर्जन होता है या फिर सीड डिस्पर्स होता है, और वो बहुत सारे अलग-अलग तरीके से होता है, मेनी वेज के थ्रू होता है। अब अगर फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें एक्वेटिक प्लांट्स जो है, ठीक है, मतलब वो प्लांट्स जो पानी के अंदर रह रहे हैं, तो उनका मीडियम ऑफ डिस्पर्सल क्या होगा, वाटर। उनके जो सीड्स है वो एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाएंगे, पानी से जाएंगे, मतलब पानी के थ्रू फ्लोट होके जाएंगे, ठीक है। तो सीड जो होगा डिस्पर्स किसके थ्रू होगा, उसका वाटर के थ्रू होगा। वेयर अगर हम बात करें कि कुछ ऐसे लाइट प्लांट्स होते हैं या फिर जो सीड्स लाइट होंगे, फॉर एग्जांपल हम बात करें वीट plant की, तो उसके जो सीड्स होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह किसके थ्रू जाते हैं, विंड के थ्रू जाते हैं, हवा के थ्रू जाते हैं, because उसके सीड्स क्या होते हैं, लाइट वेट होते हैं। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।